Hello friends, welcome to Dipak Technology. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एक आर्टिकल डिस्कस करेंगे। The Hindu, the Indian Express सभी पे अभी एक आर्टिकल आया है WhatsApp से रिलेटेड कि WhatsApp में एक न्यू अपडेट आया है जिससे बोला गया है कि WhatsApp का जो भी डाटा रहेगा वो फेसबुक वाला लोग जान लेगा या फेसबुक के साथ लिंक कर दिया जाएगा। तो इसके बारे में हम लोग पूरा जानेंगे, इसके लिए आप लोग ये वीडियो को पूरा देखिए। और अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें वीडियो को। और अगर मेरे चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए तो यूट्यूब पे जाकर Dipak Technology को सब्सक्राइब करें। तो हम लोग पहले जान लेते हैं कि WhatsApp है क्या। फ्रेंड्स, जाहिर सी बात है ये आप लोग सभी यूज़ करते हैं तो आप लोग को पता होगा कि WhatsApp क्या है। फ्रेंड्स, WhatsApp एक मतलब मैसेजिंग ऐप है जिसके थ्रू से आप मतलब किसी भी आदमी के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं सिंपली प्राइवेटली। इसमें क्या होता है, ये जो WhatsApp है इसका एक privacy policy है जिससे मतलब बताया जाता है कि इसमें end to end encryption chat होता है। इसका मतलब ये है कि आप लोग अगर किसी के साथ बात कर रहे हैं मैसेज पे या फोटो भेजते हैं या कुछ प्राइवेटली बात करते हैं या मत, कुछ भी चीज़ होता है जो प्राइवेटली होता है, जो आप दोनों के सिवा जिसके साथ आप WhatsApp पे मैसेज करते हैं या बात करते हैं या कुछ भेजते हैं, आप दोनों के सिवा कोई भी थर्ड पर्सन उसमें जाके मतलब नहीं देख सकता है या नहीं पढ़ सकता है आपका प्राइवेटली चैट को। तो ये WhatsApp का सबसे बड़ी खासियत है। तो अभी जो मतलब बताया जा रहा है कि मतलब WhatsApp पे क्या मतलब अभी आया है अपडेट, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो WhatsApp जो है अभी मतलब कुछ दिन में क्या आया, एक अपडेट आया। उसमें क्या था कि बताया जा रहा था, देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे लिखा है WhatsApp has updated its privacy policy and users have until February eight to accept the new terms and condition. इसमें बताया जा रहा है कि 8 फरवरी के अंदर आप लोग को एक न्यू टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करना है। एक टर्म एंड कंडीशन आ रहा है, मतलब उसमें बताया जा रहा है कि आपका जो WhatsApp है वो फेसबुक के साथ लिंक हो जाएगा, मतलब उसके फेसबुक के साथ WhatsApp जो है वो डाटा शेयर करेगा। The new policy says how user data is impacted when there is interaction with a business on platform and provides more detail on integration with Facebook, WhatsApp parents company. इसमें क्या बताया जा रहा है कि WhatsApp जो है वो फेसबुक के साथ आपका डाटा को मतलब शेयर कर सकता है, लेकिन ये टोटली जो है मतलब अभी बोला जा रहा है कि इससे आपका जो चैट है वो भी फेसबुक वाला लोग जान लेगा, या मतलब आपका जो मतलब कोई भी इमेज आप लोग भेजते हैं तो वो भी फेसबुक वाला जान लेगा। ये टोटली गलत है फ्रेंड्स, ये आप लोग को गलत न्यूज़ दिया जा रहा है। तो इसका जो मतलब सही सही आप देख रहे हैं ये है कि पहले हम लोग देखते हैं कि क्या चेंज नहीं होगा WhatsApp में, क्या चेंज नहीं होगा। WhatsApp can not see your private private message. WhatsApp जो है आपका मतलब प्राइवेट मैसेज को नहीं सीन करेगा, कोई देख सकता है, फेसबुक के साथ मतलब शेयर कर सकता है, या आपका कॉल को नहीं फेसबुक के साथ शेयर करेगा। और दूसरा बात क्या है, every private message, photo, video, voice, आप लोग देख रहे हैं message, documents you send your friends, family, co workers in one on one group और group chat is protected end to end encryption, it stays between you.
अगर आप किसी के साथ फोटो वीडियो ये सब चीज़ क्या होगा, WhatsApp शेयर नहीं करेगा फेसबुक के साथ। WhatsApp can not see your shared location and neither can Facebook. आपका जो WhatsApp में लोकेशन जो होता है प्रेजेंट का, आप लोग अगर शेयर करते हैं किसी के साथ, ये ना तो WhatsApp देखेगा और ना ही फेसबुक वाला देखेगा। उसके बाद जो हम लोग देखते हैं WhatsApp ग्रुप रिमेन प्राइवेट। अगर आप लोग ग्रुप में भी कुछ बात करते हैं या ग्रुप में कौन-कौन मेंबरशिप है, ये भी मतलब क्या करेगा, शेयर नहीं करेगा। किसके साथ नहीं करे शेयर करेगा, ना ही फेसबुक के साथ, ना ही WhatsApp का कोई मेंबर इस चीज़ को देखेगा। तो ये मतलब था प्राइवेट पॉलिसी के बारे में, जो सब मतलब नहीं चेंज हो सकता है। उसके बाद what will WhatsApp share your message with Facebook. देख रहे हैं यहाँ पे ये इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, यहाँ पे डायरेक्ट बता दिया गया no the privacy policy does not change way WhatsApp treats personal chat. आपका पर्सनल चैट को नहीं शेयर करेगा। WhatsApp रिमेन अभी भी मतलब एंड टू एंड एनक्रिप्टेड रहेगा, जिससे क्या होगा कि कोई थर्ड पार्टी जो है वो आपके WhatsApp चैट को नहीं पढ़ पाएगा, ना ही आपका मतलब पर्सनल इमेज या कुछ भी आप लोग शेयर करते हैं वो नहीं देख पाएगा। तो इसमें चेंज क्या होगा फ्रेंड्स, इसमें ये चेंज होगा कि आप लोग जो मतलब डाटा को यूज करते हैं WhatsApp में, वो डाटा फेसबुक वाला लोग मतलब ले लेगा। जितना भी आप लोग डाटा यूज करेंगे वो फेसबुक वाला ले लेगा और उससे वो लोग अपना बिजनेस को आगे बढ़ाएगा। इसमें आप लोग को प्राइवेसी और जो पहले था प्राइवेट पॉलिसी के बारे में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ इसमें चेंज क्या हुआ है कि आपका जो मतलब यूज जितना भी आप लोग अपना डाटा करेंगे, नेट करेंगे, वो सब चीज़ क्या हो जाएगा, उसके पास चला जाएगा। फेसबुक के साथ ये लिंक जब हो जाएगा WhatsApp, जब आप लोग Allow कर देंगे तो ये सारा डाटा जो है, ये डाटा को क्या करेगा वो लोग ले लेगा। और दूसरा बात है, आप लोग का जो नंबर है वो फेसबुक के साथ अटैच हो जाएगा। तो इसमें कोई भी डरने बात वाली बात नहीं है। आप लोग जैसे पहले यूज़ करते थे WhatsApp, जनरली आप लोग अभी भी यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।